नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, टाटा स्टील मास्टर्स में पहली बार ग्रुप ए में आप कह सकते हो मेन ग्रुप में जो है खेलने का मौका मिला है डी गुकेश को। डी गुकेश जिन्होंने शतरंज ओलंपियाड में पहले बोर्ड पर गोल्ड मेडल जीतकर एक इतिहास रचा था और उन्होंने उस खिलाड़ी के रिकॉर्ड को एक प्रकार से जो है कंटिन्यू किया था जिसने पिछले ओलंपियाड में पहले बोर्ड पर गोल्ड मेडल लिया था। पिछले ओलंपियाड में पहले बोर्ड पर गोल्ड मेडल लिया था डिंग लीरेन ने और डिंग लीरेन से जो है उनका मुकाबला था, पहला ही राउंड था। क्लासिकल में पहली बार डिंग से आमना सामना हुआ यहाँ पर गुकेश का और मैच जो है वो कैसा हुआ वो तो आपको देख करके पता लगेगा, लेकिन इस मैच के बाद ये भी समझ में आता है कि किस तरह से अब गुकेश जैसे प्लेयर्स जो है जब वो डिंग लीरेन जैसे प्लेयर्स के आमने सामने होंगे तो उनको अब उनको जो है इस बात का एडवांटेज बिल्कुल भी नहीं मिलेगा कि वो कोई नए खिलाड़ी हैं। गुकेश अब बड़ा नाम है ऑलरेडी और सामने वाले खिलाड़ी जो है अब जो टक्कर होगी और जो सीखने मिलेगा ना इसकी अलग ही बात है। और ये खिलाड़ी जो है ये सब गुकेश, अर्जुन, प्रज्ञा इनके लिए जो है बहुत ही एक बड़ी मेरे ख्याल से मौके हैं जहाँ पर वो दुनिया के बेस्ट प्लेयर से लड़ेंगे और कुछ ना कुछ जो है वो सीख कर ही हर गेम से बाहर आएंगे। आइए देखते हैं इस मुकाबले को। आ, गुकेश जो है वो सफ़ेद मोहरों से खेले। गुकेश ने डी फोर खेल के शुरुआत की। गुकेश का जितना गेम हमने देखा है पिछले दो तीन सालों में अगर हम देखें तो गुकेश बहुत रिस्क लेते हैं, गुकेश बहुत क्रिएटिव खेलते हैं, किसी से भी नहीं डरते हैं। इस गेम में भी वही नजर आएगा। Knight F six, now C four, E six, knight F three. तो बी सिक्स यहाँ पर क्वींस इंडियन ओपनिंग जो है आ, उसका यहाँ पर आ, खेलना जो है वो चुना यहाँ पर डिंग लीरेन ने। ओके, गुकेश यहाँ पर खेलते हैं जी थ्री लाइन जो कि सबसे पॉपुलर है इस पर। बिशप ए सिक्स आपका जो बैड बिशप है, आप कहते हो जो लाइट कलर का बिशप है उसको सबसे पहले बाहर लेकर के आएगी, किसी तरह से कोई अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो जहाँ पर आप उसको एक्सचेंज कर सके। तो फिलहाल तो सी फोर अटैक है। तो बी थ्री किया यहाँ पर गुकेश ने। तो now bishop B four check, bishop D two और बिशप ई सेवन वापस चला जाता है। यहाँ पर एक्सचेंज जो है वो नहीं करते हैं। Now bishop G two, castling castling और डिंग लीरेन खेलते हैं यहाँ पर डी फाइव, गुकेश खेलते हैं नाइट सी थ्री और डिंग लीरेन यहाँ पे चुनते हैं सी सिक्स और गुकेश कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर बिशप एफ फोर खेलते हैं। अब यहाँ पर एक्चुअली में अगर आप देखोगे तो वाइट का डेवलपमेंट जो है वो ऑलमोस्ट फाइन है। आपके सारे पीसेस जो है वो बोर्ड पर आ चुके हैं। डेफिनेटली सी फोर के स्क्वायर्स पर है जो है एक दबाव यहाँ पर जो है वो पड़ता हुआ आपको नजर आता है कि अगर एक्सचेंज हो, लेकिन फिलहाल ये भी ये यहाँ पर जब डी इंटू सी फोर मारा जाएगा उसके बाद नाइन्टी फाइव के थ्रेट हैं, इस डायगोनल पे एक प्रेशर है और इसीलिए वो पॉन अभी तक थोड़ा सा बचा हुआ है। आ, तो जब गुकेश यहाँ पर बिशप एफ फोर चुनते हैं तो बिशप एफ अगर आप डाटाबेस में जाओगे तो आ, करीब करीब सौ गेम आपको मिलेंगे और टॉप लेवल पर अगर किसी प्लेयर ने इसको खेला है तो अलेक्सी ड्रीव जो रशिया के एक समय वर्ल्ड टॉप टेन के अंदर हुआ करते थे, उन्होंने सूर्यशेखर गांगुली को 2015 में आ, इस लाइन में हराया था। ओके, खैर ब्लैक अपना पहले डेवलपमेंट कंप्लीट करता है बजाय कि सी फोर पॉन को मारने के।
Knight B D seven and now यहाँ पर C into D five, E into D five exchange कर लेते हैं गुकेश। और इसके बाद गुकेश एक रास्ता चुनते हैं नाइट ई वन, जो कि इससे पहले कभी भी नहीं खेला गया। तो गुकेश एक नॉवेल्टी यहाँ पे खेल रहे हैं। अब Gukesh direct knight E five ना जा करके जो है आने वाले समय में जो है आपको इस पोजीशन में जो है जैसे नाइट डी थ्री वगैरह नज़र आ सकता है, आप सी फाइव को आने से रोक सकते हो, नाइट बी फोर आप जा सकते हो और इसी नाइट का इस्तेमाल नाइट एफ फोर वगैरह पे हो सकता है। तो देखते हैं गुकेश ने यहाँ पे क्या किया, rook E eight, now knight D three और नाउ यहाँ पर ब्लैक खेलते हैं knight F eight. Okay, Gukesh continue करते हैं यहाँ पर। अच्छा, बिशप जी फाइव यहाँ पर गुकेश ने खेला, तो नाइट ई सिक्स आते हैं वो, और अब आपके बिशप को चैलेंज कर रहे हैं कि आपका बिशप जाएगा कहाँ। गुकेश यहाँ पर बिशप इंटू एफ सिक्स मार देते हैं। एक्चुअली वो जब नाइट एफ एट गया उसी समय क्लियर हो गया था कि नाइट भले इधर से आए या इधर से आए, इस बिशप को जो है वो काफ़ी तंग करने वाला है। और इस बिशप, अब ये, अब आपको इसमें एक चीज़ और भी पॉइंट है कि ये जो पॉन है ये आपका डार्क कलर पर फिक्स है। इसका मतलब है कि ये जो बिशप है एफ फोर पे, ये आपका बैड बिशप है। तो एक तो ऑलरेडी बैड बिशप है, दूसरा फिर आपको एक फोर्स आएगा कि आप उसको कहाँ पर रखेंगे। तो गुकेश ने इसीलिए यहाँ पे बिशप जी फाइव का आइडिया निकाला, नाइट ई सिक्स, तो यहाँ पे bishop F six, bishop F six and then E three करके यहाँ पर सब कुछ उन्होंने सॉलिड कर लिया, मतलब सब कुछ यहाँ पर मजबूत नजर आ रहा था और पोजीशन लगभग बैलेंस लग रही थी। ओके, यहाँ पर नाइट सी फाइव, ये एक बेहतरीन चाल जो है डिंग लीरेन ढूंढ के निकालते हैं बोर्ड के ऊपर। अब आप देख सकते हो कि अगर आप यहाँ पे इसको मारते हो, जैसा कि मैच में वो D C five, so bishop C three यहाँ पर आ रहा है, rook C one, so now queen F six, ये भी एक बढ़िया चाल थी। अब नाउ क्वीन सी टू, तो नाउ उन्होंने खेला डी फोर, यहाँ पर C into B six, A into B six, rook F D one, तो नाउ रुक ए एट, और यहाँ पर उन्होंने खेला into D four, bishop into D four. अब आया बोर्ड का सबसे क्रिटिकल मूव। अब आप देखो तो एक तो पॉन दोनों के बराबर हैं, यहाँ पर डबल बिशप है डिंग लीरेन के पास, उनके दोनों रुक सेंट्रलाइज हैं। वाइट के पीसेस भी जो है वो अच्छे लग रहे हैं, बट अगर आप स्पेस वाइज देखोगे तो आपको साफ दिखेगा कि ब्लैक के पीसेस पर अच्छा कर रहे हैं। अच्छा, लेकिन यहाँ पर वाइट को एक सी सिक्स पर पॉन जो है वो मिल सकता है। अगर यहाँ पर बिशप इंटू सी सिक्स खेलें, रुक सी एट आए और नाइट एफ फोर खेला जाए तो इसको करीब करीब इक्वल लगता है एनालिसिस में, जो समझ में आता है। लेकिन मैच पे गुकेश ने नाइट एफ फोर खेला। अब जब गुकेश नाइट एफ फोर खेलते हैं और यहाँ से आप देखोगे कि डिंग लीरेन जो है उनका जो प्ले है, जो उनका डीप थिंकिंग है, वो आपको यहाँ पे नजर। अब यहाँ पे मुझे जो लगता है जो मूव गुकेश से शायद मिस हुआ, या उनको शायद उन्होंने देखा होगा, उनको लगा होगा कि शायद ये तो नहीं खेलेंगे, किंग शायद ज़्यादा वीक हो रहा है, बट यहाँ पर डिंग लीरेन जी फाइव खेल।
अब प्रॉब्लम ये है कि आप इस घोड़े को लेके कहाँ जाएंगे, ठीक है। फिलहाल ये स्क्वायर सेफ नहीं है, यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे आप जाओगे तो डिस्कवर अटैक का खतरा रहेगा हमेशा, यहाँ अवेलेबल नहीं है, यहाँ अवेलेबल नहीं, तो नेचुरल स्क्वायर दिखता है नाइट एच फाइव, वो भी क्वीन पर अटैक करते हुए। बट क्वीन एच सिक्स के बाद सडनली आप देखो तो इस घोड़े के पास जो है कोई स्क्वायर नहीं बचा जाने के लिए वापस, और फोर्स हो गया यहाँ पर गुकेश बिशप एफ थ्री। तो एक तो ये जो कोने में घोड़ा काम करे थोड़ा और फंस गया बुरी तरीके से, उसके बाद गुकेश का जो पोजीशन है वो ख़राब होना यहाँ पे शुरू होता है। अब आप खुद कंपेयर कर लीजिए, ये दोनों बिशप देख लीजिए, दोनों रुक देख लीजिए, और फिलहाल क्वीन भी एक्टिवेट हो गया क्योंकि इस नाइट पर अटैक है। और आने वाले टाइम में क्या हो सकता है, मूव आ सकते हैं, जी फोर जैसा मूव कभी आ सकता है, अभी नहीं बट आ सकता है। और उस घोड़े के पास आपको जो है आपका पोजीशन बहुत ही अनकंफर्टेबल हो रहा है वहाँ पे। तो सी फाइव खेला यहाँ पर, उन्होंने क्या किया, पहले तो वो पॉन बचा लिया और अभी आप देखो ये नाइट तो बंद है। तो गुकेश ने बहुत सोचने के बाद यहाँ पे जी फोर खेला, और वो नेचुरल भी है कि आपको लग रहा है कि भाई वो घोड़ा कहीं मर नहीं जाए, तो उसके लिए वापसी का आपने रास्ता निकाला। बट इसके बाद ऑलरेडी जो है यहाँ पर डिंग लिरेन जो है उनको पोजीशन की समझ बहुत अच्छी हो गई थी और वो खेलते हैं एफ फाइव। अब इस पर आपका एक सवाल हो सकता है कि भाई अपने राजा को इतना कमज़ोर क्या क्यों कर रहे हैं, तो यहाँ पर दोस्तों एक जवाब है कि हमेशा याद रखिए कि आपका राजा ओपन हो जाए इसीलिए वो वीक नहीं होता, वो वीक तभी होगा जब अपोनेंट के मोहरे आपके राजा पे आक्रमण कर पाएँ। तो अगर यहाँ पर वाइट के कोई पीसेस अटैक करने पहुँच ही नहीं रहे हैं तो वो ब्लैक का किंग वीक ज़रूर है, लेकिन उसका फ़ायदा जो है वो वाइट को मिलेगा नहीं। और एफ फाइव के बाद पोजीशन वो जो है वो बहुत पूरी तरह से यहाँ पर फंस गई। आ, क्या खेलें यहाँ पर, क्योंकि पोजीशन अगर यहाँ पर एफ फाइव मारने के लिए जाते हैं यहाँ पर, जैसे मान लीजिए कि क्वीन एफ फाइव खेला यहाँ पे, तो बिशप इमीडिएटली एक्टिवेट हो जाएगा सी एट से, आप क्वीन सी टू वगैरह आओगे तो पोजीशन जो है ऑलरेडी काफ़ी यहाँ पर अच्छी हो जाएगी। आ, ये काफ़ी फंसे हुए पीसेस हैं पूरे। तो इवन बिशप डी फाइव जैसा अगर कोई मूव खेले तो king H eight and all is fine यहाँ पर। और आप देख सकते हो कि फ़िलहाल आपका क्वीन पर अटैक है, आपके बिशप पर अटैक है। तो उन्होंने खेला यहाँ पे नाइट जी थ्री, पहले नाइट वापस ले लिया, पॉन इंटू जी फोर मरता है, now knight F five, queen F six, bishop E four, now H five करके डिंग लिरेन ने उधर भी पॉन बचा लिया। तो ऑलरेडी डिंग लिरेन पॉन अप हो चुके थे, पोजीशन ऑलरेडी यहाँ पर आप देखो कि अच्छी थी। बी फोर खेला यहाँ पर गुकेश ने, डेफिनेटली आप मारने जाओगे C B four, so knight D four, rook D four, rook D four, queen D four और बिशप सी सिक्स के बाद जो है पोजीशन ड्रॉ के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं क्योंकि क्वीन अंदर एंट्री हो रहा है जी सिक्स। खैर मैच पे बी फोर खेला तो यहाँ पर डिंग ने फिर खेला किंग एफ एट। तो आप डिंग का मूव देखिए, पहले वो जी फाइव खेलते हैं, फिर वो एफ फाइव खेलते हैं, फिर वो किंग एफ एट खेलते हैं, मतलब वो क्लियर है कि उनके राजा को कुछ ही नहीं रहा है और जितने भी थ्रेट्स आते हैं उससे वो अपने आप को बाहर कर लेते हैं। यहाँ पर ए थ्री किया, सपोर्ट लगाया बी फोर के पॉन को गुकेश ने, सो now H four, रुक ई वन आया यहाँ पर गुकेश, तो नाउ यहाँ पर गुड मूव आया डिंग लीरेन की तरफ से, rook into E four, exchange sacrifice, queen into E four, so bishop D three. Problem यह है कि क्वीन ई सिक्स आप जाओगे, क्वीन ई सिक्स, यहाँ पर रुक ई सिक्स और बिशप इंटू एफ फाइव। तो अब आप देखिए कि रुक के बदले में दो बिशप, मतलब डबल बिशप का यहाँ पर पोजीशन जो है वो डिंग लीरेन को मिल गया था। रुक इंटू बी सिक्स हुआ, but G three, H G three, H G three और यहाँ पर D B into C five, but bishop H three के बाद उन्होंने जो है यहाँ पर रिज़ाइन कर दिया क्योंकि नेक्स्ट मूव एफ टू आ रहा है, पॉन इंटू एफ टू, और फिर वो बच नहीं रही है कहीं से भी। तो ये पोजीशन आप देखोगे, गेम देखोगे तो एक तो आप ओपनिंग के हिसाब से देखोगे तो जो चुनाव किया ओपनिंग का, जिस पोजीशन पे यहाँ पर गेम में आते हैं उस पर आप देखिए खासतौर पे जब ये नाइट एफ फोर गया उसके बाद से लगातार ये क्लियर हो गया था कि जी फाइव के बाद की डिंग लीरेन का जो पोजीशन है वो काफ़ी अच्छा हो चुका है। कोशिश की यहाँ पर गुकेश ने ये नाइट एफ फाइव वगैरह कुछ निकालने की, बट खासतौर पे बी फोर भी आया, बट टाइमली जिस तरह से डिंग लीरेन चाल चल रहे थे और ये जो rook into E four finishing move आप कह सकते हो आया, इसके बाद ज़्यादा कुछ गेम में जो है ही नहीं था और इसीलिए गुकेश ने जो हार स्वीकार कर ली। तो ये पहली हार है, एक्चुअली पहला ही क्लासिकल मैच था डिंग लीरेन के खिलाफ। जब पहली बार करवाना से टकराए थे तो जीते थे, आपको याद होगा शिरोव से टकराए थे पहली बार, तो नहीं शिरोव से तो पहले भी खेल चुके थे, करवाना से जब पहली बार टकराए थे तो जीते थे गुकेश, लेकिन डिंग लीरेन ने जो है अच्छी तैयारी की और गुकेश को पराजित किया। उम्मीद करता हूँ इस मैच से सीखने ज़रूर मिला होगा गुकेश को, जिस तरह से वो खिलाड़ी हैं इस टूर्नामेंट में आप देखोगे कि वो क्लासिकल में अपने आप ही उभर करके आते हैं। एक आध जो हार है वो आपको सीखने का और वापसी आने का मौका भी देती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh jain, जय हिंद दोस्तों।